नया घर इसलिए बनाया क्योंकि हाँ, बाबा साहब अंबेडकर का सपना अभी पूरा नहीं हुआ। और मैं अगर बात करूं तो इस किताब में आज बहुत कुछ है आपके लिए, लेकिन सबसे पहले मैं हाँ, बाबा साहब अंबेडकर जो चाहते थे, मैं बस उस पर चंद लाइनें आपके बीच में रख देता हूं। और ये इसलिए क्योंकि वास्तविकता में मान्यवर कांशीराम साहब और बाबा साहब का सपना पूरा नहीं हुआ, इसलिए हम लोग मैदान में। बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं, आप लोग नहीं मानते कौन सी चीज़ मुझे व्यथित कर रही है और मुझे इतना उदास बना देती है। मेरे मन की बढ़ती चिंता तो यह है कि मैं अपने जीवन के मिशन को पूरा नहीं कर पाया। मैं अपने जीते जी अपने लोगों को अन्य समुदाय के साथ बराबरी की हैसियत से राजनीतिक सत्ता की हिस्सेदारी करते हुए एक शासनकर्ता जमात के रूप में देखना चाहता था। मैं बीमारी के कारण अपंग और असहाय हो गया हूं। मैं जो कुछ हासिल कर पाया वो बहुत कठिनाइयों परेशानियों से कर पाया। बाबा साहब हमें शासक जमात देखना चाहते थे। मैं पूछना चाहता हूं कि भाई उन आलोचक साथियों से भी, क्योंकि वो मेरे अपने ही लोग हैं, वो किसी कारण से मुझसे नाराज हैं, नाराज इसलिए हैं कि वो अभी दूसरे घर में, लेकिन मैं आपसे आज पूछना चाहता हूं, बस मुझे अपने मन से जवाब दीजिए सोच के। हाँ, बहुत सारे बुद्धिजीवी लोगों को भी शिकायत शिकवा हो सकती है। हाँ, हम अपने काम से जवाब देंगे, बोलने से नहीं, अपने काम को करके और रिजल्ट दे के जवाब देंगे। लेकिन मैं आज आपसे पूछना चाहता हूँ, 2012 में आप लोग उत्तर प्रदेश में किसके वजह से डाउन हुए? आप 2014 में जीरो सीट पे किसकी वजह से आए? आप 2017 में 18-19 सीटों पे किसकी वजह से आए? 2019 में 10 सीटें जीती वो किसकी वजह से, और वो कहां कहां जीती आप ये भी चेक कर लीजिए। और वर्तमान में जो लोग मजाक बना रहे थे भीम आर्मी के लोगों का, इससे पहले तो कहते थे कि ये चंद लोग हैं, इनके साथ लोग नहीं है, जमीनी कार्य नहीं है। लेकिन जब अब भीम आर्मी के और आज़ाद समाज पार्टी के लोगों ने रिजल्ट दिया है, उन्होंने साबित किया कि वो भविष्य को उज्जवल बना के दिखाएंगे और सपनों को पूरा करेंगे जो बाबा साहब अंबेडकर और मान्यवर कांशीराम साहब चाहते थे। तो आज आपको बौखलाहट क्यों? ये लोकतंत्र है, सबको अधिकार है। जब आप लोगों के राह राहों में रोड़े अटका देंगे, उनको समाज की भलाई के लिए कुछ करने नहीं देंगे, तो वो करेंगे। तो आप आइए ना, सामना कीजिए। आज क्या दिक्कत आ रही है? बाबा साहब अंबेडकर ने आप सबके लिए ये लाइन लिखी थी, बहुत दिन पहले लिख के चले गए बाबा साहब अंबेडकर। मैं सोचता हूं आज पढ़ देता हूं आप उन हर साथियों के लिए जिन्होंने इस मिशन को आगे बढ़ाने में योगदान दिया है। बाबा साहब ने उन सभी सामाजिक कार्यकर्ताओं, मिशनरियों जो समाज कार्य कर अंबेडकरवाद को पुनर्जीवित करने का काम कर रहे हैं, निरंतर दिन रात 24 घंटे सतत सतत काम कर समय, मेधा तथा आर्थिक सहयोग से अंबेडकरवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, उनके बारे में लिखा।
आपको अपने अमिष्ट की पवित्रता पर अडिग विश्वास रखना चाहिए। आपका लक्ष्य उत्तम है और अपना ध्येय मिशन सर्वोच्च एवं गौरवशाली। वे धन्य हैं जो अपने समाज भाइयों के प्रति उनके बीच उन्होंने जन्म लिया, अपने कर्तव्य पालन हेतु पूर्णतया सजग हैं। उनकी महिमा ध्येय है जो अपना समय, अपनी विद्वता एवं अपना सर्वस्व सर्वस्व समाज के विमुक्ति के लिए अर्पित करते हैं, गौरवशाली हैं वे जो दासता में जकड़े हुए लोगों की स्वतंत्रता के लिए महान संकटों, हृदय विदारक अपमान, झंझावती और जोखिम के होते हुए भी जब तक अपना संघर्ष जारी रखते हैं, जब तक दलित जन अपने मानवीय अधिकारों को प्राप्त नहीं कर लेते। ये बाबा साहब अंबेडकर ने आप सब लोगों के लिए लिखा है बहुत दिन पहले कि जो लोग अपने जीवन का अमूल्य समय छोड़ के सामाजिक कार्य की भावना से, सामाजिक विकास की भावना से अपने भाइयों के लिए काम कर रहे हैं, वो सब लोग बधाई के पात्र हैं, उनका धन्यवाद करते हैं, क्योंकि वो लोग अपना अपना कार्य छोड़ के इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। इसलिए तो बाबा साहब ने कुछ लोगों को धोखा देने की बात भी कही। देखिए, दो चीजें साफ है, हम इतिहास लिखने के करीब हैं और हम लोग इतिहास लिखेंगे, क्योंकि इतिहास लिखने के लिए इतिहास पढ़ना पड़ता है। और ये बाबा साहब अंबेडकर ने भी कहा है, उन्होंने कहा जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानता वो कभी इतिहास लिख ही नहीं सकता और ना ही अपने भविष्य का निर्माण कर सकता है। तो आप इतिहास को जानिए कि आप लोगों को दरिद्र, आप लोगों को जाति व्यवस्था में किसने जकड़ा, आपको कमजोर, असहाय, शिक्षित, शिक्षा विहीन, धन विहीन, सम्मान विहीन किसने बनाया। तो इतिहास मान्यवर काशीराम साहब कैडर देते थे, आप क्यों नहीं, आज क्यों नहीं कैडर होते? वो कैडर हम लोग जिंदा करें। मैं तो ये कोरोना काल कम हो जाए, क्योंकि इन सरकारों ने कोई व्यवस्था नहीं की है। ये लड़ाई रोटी की नहीं है, ये स्वाभिमान सम्मान अधिकारों की लड़ाई। एक भी सरकार ऐसी नहीं थी जिसकी में इतना काम हो पाता कि आम आदमी खुश रहता। आज लाखों लोगों की जान गई इस कोरोना काल में, अच्छा इलाज न मिलने के कारण। इसके लिए ये सरकारें दोषी हैं, इन पे हत्या का मुकदमा चलना चाहिए। लेकिन गरीब तो गरीब है, वो तो वो तो पैदा ही हुआ है मरने के लिए, उसको तो एक ना एक दिन मरना ही। कभी रोड पे किसी अमीर की गाड़ी के एक्सीडेंट से, कभी प्राकृतिक आपदा से, बिजली से, बाढ़ से, बारिश से, हवा से, या ये बीमारियों से, या भूख के कारण, या अपमान के कारण, या किसी जाति से ग्रसित मानसिकता के व्यक्ति का के हाथों अपमानित होके।
तो जाति इस देश का कड़वा सच है और इस देश के लिए अभिशाप भी। इसलिए मुझे आपसे कहना पड़ रहा है कि भाई आपको अपनी लड़ाई अपने सहारे सहारे पर लड़नी पड़े। और इसलिए अब मैंने तय किया है कि जैसे कोरोना काल ख़त्म होगा, मैंने आपसे जानकारी दी थी कि हम लोग साइकिल यात्रा पर निकलेंगे। और अब मैं इस साइकिल यात्रा को देशव्यापी बनाना चाहता हूँ कि हर विधानसभा, हर ज़िले में वहाँ की जो टीम है, वो जो पंपलेट हम लोग तैयार करा रहे हैं, जिसमें हमारी गारंटी आए कि लोकतंत्र में संविधान क्या क्या देता है, रोटी, कपड़ा, मकान, चिकित्सा, शिक्षा, सुरक्षा, रोजगार और न्याय, ये सारी चीज़ें उन पंपलेट को, उस बात को, हमारी उस कड़ी को आगे बढ़ाते हैं, महापुरुषों के उस आंदोलन को आगे बढ़ाते हुए आप लोग गांव-गांव जाके उसका प्रचार करें। और जो वोट हमें मिला है वो भी उस गरीब तबके का है जो असहाय है, जिसकी आवाज़ भी कोई नहीं सुनता। जहाँ आज भी गांव देहात में जुल्म जाती होती है, न्याय नहीं मिलता, वहाँ भीम, जहाँ पुलिस नहीं पहुँचती, जहाँ प्रशासन नहीं पहुँचता, जहाँ नेता नहीं पहुँचते, वहाँ bhim army के बेटे पहुँचते हैं। मैं धन्यवाद करता हूँ bhim army के नौजवानों का, आज़ाद समाज पार्टी के नौजवानों का, कि दिन और रात नहीं देखते आप। हाँ, आपने साबित कर दिया कि जब कुछ मान लो तो हार और ठान लो तो जीत। आप लोग निकले हैं तो समय लगेगा, लेकिन रिजल्ट तो आना ही। परिवर्तन प्राकृतिक नियम। तो हम लोग निकलेंगे गांव-गांव और गली-गली जाके तैयार करेंगे सोए हुए समाज में राजनीतिक चेतना जागरूक करने के लिए। और मैं तो खुद निकलने वाला हूँ। और अब हम लक्ष्य बना के काम करेंगे और मुझे विश्वास है कि हम लक्ष्य के अनुरूप काम करेंगे तो जीतेंगे।